आदरणीय मुख्य अतिथि महोदय, शिक्षकगण व प्यारे बच्चों, आज हम शिक्षक दिवस मनाने के लिए यहाँ एकत्र हुए हैं। सबसे पहले सभी को शिक्षक दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। ये तो सभी को पता है कि डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्मदिन के अवसर पर अपने गुरुओं के सम्मान में हम प्रतिवर्ष शिक्षक दिवस मनाते हैं। डॉक्टर राधाकृष्णन हमारे देश के पहले उपराष्ट्रपति तथा दूसरे राष्ट्रपति थे। वह एक महान विचारक और शिक्षाविद भी थे। शिक्षक दिवस मनाने की वास्तव में कब और कैसे शुरुआत हुई, इसके बारे में मैं एक रोचक तथ्य है। शिक्षाविद होने के नाते तमाम बच्चे डॉक्टर राधाकृष्णन के पास गए और उनके जन्मदिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाने का अनुरोध किया। इस पर डॉक्टर राधाकृष्णन ने कहा कि यदि शिक्षक दिवस ही मनाना है तो सभी शिक्षकों को सम्मान प्रदान करने के लिए शिक्षक दिवस मनाया जाए तो बेहतर होगा। यह सुनकर बच्चे खुश हुए और सन उन्नीस सौ बासठ से 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मनाने की शुरुआत हुई। My dear children, today I will give you four mantras to become successful in your life and those are A B C D. Now I will describe them. I will start from the last one, that is D. D symbolizes discipline, dedication and development. यानी अनुशासन, निष्ठा और स्वयं का विकास कर जीवन में सब कुछ हासिल किया जा सकता है। डिसिप्लिन का दूसरा मायने पंक्चुअलिटी भी है। But punctuality is not about being on time, it's basically about respecting your own commitments. हमने अपने आप से क्या प्रतिबद्धता की है, जैसे हमें भविष्य में आगे चलकर क्या बनना है या जीवन में क्या-क्या करना है, जितना हम उन बातों का सम्मान करेंगे उतना ही जीवन में अनुशासित और निष्ठावान रहेंगे। दूसरा है सी, यानी कॉन्फिडेंस। हमारे अंदर यह आत्मविश्वास होना चाहिए कि हम जीवन में अपने आने वाली चुनौतियों का सामना कर लेंगे और अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहेंगे। तीसरा है बी, यानी बिलीफ। हमारे स्वतंत्र स्वयं में यह आस्था, फेथ होना चाहिए कि हमने जीवन जीने और उस पर आगे बढ़ने का जो तरीका तय किया है वह सही है। और अंतिम है ए, यानी अचीवमेंट और अचीविंग आर गोल. हमारे अंदर यदि शुरू की तीन बातें हैं और हम उन्हें सच्चाई से फॉलो करते हैं तो निश्चित रूप से अपना लक्ष्य हासिल करेंगे। इस दौरान हमसे मिस्टेक्स भी होंगी, लेकिन उनसे हार कर नहीं बैठना है, because mistakes are lessons to be learned and challenges to be overcome.
अभी हाल ही में इंदौर के एक दृष्टिबाधित युवा यश सोनाकिया को माइक्रोसॉफ्ट ने सैंतालीस लाख रुपए का पैकेज दिया है। यह बच्चा दृष्टिबाधित है, लेकिन फिर भी इसने बचपन में ही सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनने की ठान ली थी और अपनी लगन और जुनून के बलबूते गत वर्ष बीटेक की डिग्री हासिल की। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के इंटरव्यू के दौरान उसकी कोडिंग हल करने की गति देखकर एक्सपर्ट भी दंग रह गए। तो बच्चों, यही कर्तव्य निष्ठा यदि तुम अपने अंदर भी रखोगे तो जीवन में निश्चित रूप से वह सब हासिल कर सकोगे जो तुम चाहोगे। ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ जय हिंद।